चालू सीजन के दौरान देश में ही नहीं अपितु ग्वाटेमाला में भी पैदावार घटने के कारण विगत आठ बटा दस दिनों से छोटी इलायची की कीमतों में तेजी का दौर बना हुआ हुआ। वर्तमान हालात को देखते हुए अधिक मंदे की संभावना नहीं है, लेकिन अल्पकाल के दौरान बाजार में 250 बटा 300 रुपये प्रति किलो की तेजी आने के कारण वर्तमान में मुनाफा वसूली बिकवाली बढ़ने की संभावना है, जिस कारण से कुछ समय के लिए भाव घट सकते हैं, लेकिन अधिक नहीं। बाजार जानकारों का कहना है कि देश में इस वर्ष छोटी इलायची की पैदावार गत वर्ष की तुलना में 20 बटा 25 प्रतिशत कम रहने के समाचार है, जबकि ग्वाटेमाला में उत्पादन 35 बटा 40 प्रतिशत तक घटने के समाचार मिल रहे हैं। चालू सीजन के दौरान छोटी इलायची का उत्पादन 22 बटा तेईस हजार टन होने के व्यापारिक अनुमान लगाए जा रहे हैं, जबकि गत वर्ष उत्पादन 30 बटा इकतीस हजार टन का रहा था। ग्वाटेमाला में चालू सीजन के दौरान छोटी इलायची का उत्पादन 18 बटा उन्नीस हजार टन होने के समाचार है, जबकि गत वर्ष उत्पादन 35 बटा छत्तीस हजार टन का रहा था। पैदावार कम होने के कारण इस वर्ष ग्वाटेमाला से छोटी इलायची का आयात कम होने की संभावना है। सूत्रों का कहना है कि अभी तक आयातकों ने ग्वाटेमाला से आयात के लिए कोई सौदा नहीं किया है, क्योंकि ग्वाटेमाला की अभी बिकवाली नहीं है। आमतौर पर भारतीय आयातक क्वालिटी हल्की होने के कारण ग्वाटेमाला में इलायची का प्रयोग मिक्सिंग में करते हैं। मिली जानकारी के मुताबिक चालू सीजन के दौरान छोटी इलायची की कीमतों में तेजी रहेगी। व्यापारियों का कहना है कि आगामी दिनों में भी बाजार 200 बटा 250 रुपये बढ़ने के पश्चात 50 बटा 100 रुपये के मंदे का गेम चलता रहेगा। कुल मिलाकर छोटी इलायची का भविष्य अच्छा रहेगा। वर्तमान में दिल्ली बाजार में छोटी इलायची के भाव क्वालिटी अनुसार भाव 2550 बटा 3450 रुपये प्रति किलो बोले जा रहे हैं। उत्पादक केंद्रों पर आज हुई छोटी इलायची की इडुक्की महिला cardamom producer company limited नीलामी में तिरपन हजार सात सौ चौवन किलो की आवक हुई और तिरपन हजार एक सौ छियानवे किलो का व्यापार हुआ। नीलामी में अधिकतम भाव तीन हजार एक सौ तिरासी रुपये एवं एवरेज भाव भाव दो हजार सात सौ पंचानवे दशमलव छह पाँच रुपये प्रति किलो बोलेगा। चालू वित्त वर्ष 2024 से 25 के प्रथम पाँच माह में छोटी इलायची का निर्यात 38 प्रतिशत बढ़कर दो हजार तीन सौ छियासठ दशमलव नौ आठ टन का हो गए, जबकि गत वर्ष श्री समयावधि में निर्यात एक हजार सात सौ बीस दशमलव आठ आठ टन का हुआ था। उल्लेखनीय है, विगत दो वर्षों से छोटी इलायची के निर्यात के गिरावट दर्ज की जा रही है। प्राप्त जानकारी के अनुसार वर्ष 2021 से 22 के दौरान छोटी इलायची का निर्यात 10,571 टन का हुआ था, जो कि वर्ष 2022 से 23 में घटकर सात हज़ार तीन सौ बावन टन एवं 2023 से 24 अप्रैल से मार्च में छह हज़ार एक सौ अड़सठ टन का रहा गए। संभावना व्यक्त की जा रही है कि अभी तक निर्यात प्रदर्शन का देखते हुए चालू वित्त वर्ष 2024 से 25 के दौरान छोटी इलायची के निर्यात में बढ़ोतरी दर्ज की जाएगी। Bureau report, Market Times TV.